कहीं ऐसा तो नहीं कि आप भी डाई लगा करके अपने बालों को काला बना रहे हो। देखिए, जाहिर सी बात है कि एक उम्र के बाद बाल सफ़ेद होने लग जाते हैं, लेकिन डाई लगाने से आपकी आंखें भी वीक होंगी, साथ ही ये बहुत ही ज़्यादा नुकसान करता है स्किन पर। तो सिंपल सी रेमेडी लेकर आई हूँ। तो इसके लिए आपने एक लोहे का बर्तन ले लेना है। बहुत ही सिंपल रेमेडी है, इजी टू मेक है और इसको सबसे अच्छी खास बात, आप इसको वन मंथ तक स्टोर करके रख सकते हो कांच के कंटेनर में। तो इसके लिए आपने लोहे का बर्तन लेना है। उसके बाद आपने इसमें डालना है वन टीस्पून coffee पाउडर। मेरे पास थोड़ी सी मोटे दाने वाली coffee पाउडर है तो मैंने ये वन टीस्पून डाल दिया। अगर आपके पास पाउचेस हैं तो आप दो से तीन पाउच इसमें डाल दीजिए, इतना इनफ रहेगा एक बार के इस्तेमाल के लिए। जो दो रुपये वाले पाउचेस आते हैं ना वो, तो ये डाल देना है और गैस ऑन कर देनी है आपने। सिम गैस पे इसको चढ़ा दीजिए, अच्छी तरह से हिलाते जाइए। देखिए coffee है तो जाहिर सी बात है कि ये चिपक जाएगा, तो पहले सारे इंग्रेडिएंट डाल दीजिए, उसके बाद आपने गैस ऑन करनी है। इसके बाद आपने डालना है इसमें आंवला पाउडर। आंवला में आयरन, मैग्नीशियम, विटामिन सी भरपूर मात्रा में होता है, जो कि हेयर ग्रोथ करता है, सफ़ेद बालों की प्रॉब्लम को दूर करता है और बालों को नेचुरली ब्लैक बनाता है, हेयर टेक्सचर को इम्प्रूव करता है और डैंड्रफ को रिमूव करता है, बालों को सॉफ्ट करता है और प्रमोट करता है हेयर ग्रोथ के साथ बाल मजबूत बनाता है। तो वन टीस्पून आंवला पाउडर डाल दिया है। अगर आंवला पाउडर नहीं है तो आप फ्रेश आंवला भी डाल सकते हो, बट जूस नहीं डालना है आपने। फ्रेश आंवला को कट कर दीजिए और उसको डाल दीजिए। अब सिंपली इसके बाद आपने इसमें डालना है one teaspoon beetroot powder. Beetroot बालों को प्यारी सी शाइन देता है, ब्लैक बनाता है और नरिश करता है हेयर रूट्स को। इसमें भरपूर मात्रा में potassium, folate, vitamin B nine, fibre, manganese, phosphorus, vitamin C और आयरन भरपूर मात्रा में पाए जाते हैं, जो कि बालों की हेल्थ के लिए बहुत ही बेहतरीन वे से काम करते हैं। तो ये आपने डाल देना है और सिम गैस में ही आपने इसको हिलाना है अच्छी तरह से जब तक कि ये रोस्ट ना हो जाए। तो रोस्ट करने के बाद अब आपने इसमें डालना है रतनजोत पाउडर। रतनजोत जो होता है बालों को डार्क ब्लैक करने के लिए काफ़ी हेल्पफुल है, काफ़ी अच्छी तरह से वर्क करता है, काफ़ी सारे पोषक तत्व पाए जाते हैं जो कि बालों की झड़ने की प्रॉब्लम को दूर करते हैं, बालों की सफ़ेद होने की प्रॉब्लम को दूर करते हैं, जिससे कि बालों में नई जान आ जाती है। काफ़ी अच्छी तरह से ट्रीट करते हैं हेयर ग्रोथ को। तो इसको अच्छी तरह से आपने मैश करते हुए हिलाना है और जब ये अच्छी तरह से रोस्ट हो जाए तो बस रोस्ट करने के बाद अब आपने इसमें डालना है मस्टर्ड ऑयल। मस्टर्ड ऑयल डाल सकते हो, अपना फेवरेट कोई भी ऑयल डाल सकते हो, दो तीन ऑयल्स का कॉम्बो भी बना सकते हो। तो ये डाल देना है, जितनी क्वांटिटी आपने चाहिए उस हिसाब से बनाइए। तो मैंने एक बार के हिसाब से ही ये बनाया है, तो वो क्वांटिटी ज़्यादा नहीं रखी है, अपने हिसाब से रखी है जो मेरा एक बार में ख़त्म हो जाए, क्योंकि मैं इसको फ्रेश बनाती हूँ और फ्रेश लगाती हूँ। तो इसको डालने के बाद आपने अच्छी तरह से इसको पकाना है दो मिनट तक के लिए। उसके बाद गैस ऑफ कर दीजिए और फिर आपने इसको तीन से चार घंटे तक इसी बर्तन में रहने देना है लोहे के।
ढक कर कर रख दीजिए। इससे क्या होगा, इस ऑयल में सारे तत्व आ जाएंगे, इसके पावरफुल ऑयल बन करके रेडी हो जाएगा। तो इसके बाद आपने इसको स्टेन कर लेना है। स्टेन कर लीजिए। उसके बाद अपने साफ बालों पर इसको लगाइए। ओवरनाइट लगा सकते हो बेस्ट रिजल्ट के लिए, नहीं तो एटलीस्ट आपने एक घंटे तक के लिए लगा करके रखना है अपने बालों पर। उसके बाद नॉर्मली शैम्पू से वॉश कर लीजिए। वीकली आपने इसको दो बार इस्तेमाल करना है। इस्तेमाल कीजिए और बहुत ही अच्छी तरह से, यकीन मानिए आप देख के खुद ही हैरान हो जाओगे। पहली बार से ही आपको रिजल्ट देखने को मिल जाएगा। अगर आपके सफ़ेद बाल हैं तो वो एक ही बार में काले नहीं होंगे, पहली बार से आपके बाल की क्वालिटी अच्छी हो जाएगी। बट सफ़ेद बाल आपके धीरे धीरे ब्लैक फॉर्म में होने स्टार्ट हो जाएंगे, रिवर्स होंगे। तो इस तरह से इस्तेमाल कीजिए और अपना फीडबैक मेरे साथ जरूर शेयर कीजिएगा। चलिए मिलती हूँ आपसे अनदर इफेक्टिव वीडियो के साथ। And take care and thanks so much guys for watching this video. Bye bye.